गोली चलانे में इनके हाथ ठुले रहे और लोचपार रामविलास के सुपरीमों चिरागपास्वान ने मुख्यमंत्री नितिश कुमार को खेरा कहा कि बिहार सरकार से अपनी मांग कर रहे तो उन पर लाठीचार्ज और गोली चलाइ जा रही है तुरंत प्रधान मंत्री से वो जवाब मांगते हैं कि मनिपूर पर बोलना चाहिए क्या मुख्य मंत्री को कटियार पर नहीं बोलना चाहिए क्या मुख्य मंत्री मिष्टिश कुमार जी को सामने आकर नहीं बोलना चाहिए भागे वे जाते हैं वो बैंगलूरू जाएंगे अभी मुंबई में बैठक होगी फिर वो जाएंगे इस उमीद के साथ लंको स्रेयोजक वहां पर बना दे रहे हैं पर अपने ही जिला में जाने के लिए उनके पास समय नहीं है क्यों नहीं जाते भागे वह वहां पर और जाकर देखे एक आम बिहारी मरा है ना वहां पर तो जाकर जानकारी हासिल करें प्रदेश के ग्रह मंत्री में वो तरसाशन दातर उनिक अतर्कत आता है मुख्य मंत्री को भी इन विश्वग्यों पर बोलना चाहिए और कमसे कम अपने प्रदेश में तो जाए मुख्य मंत्री पर लाटी गोली ही एक समाधान बचाए बात आप किसी से करेंगे समस्या का समाधान आप निकालेंगे ने तो क्या करेगा भईया कल को इंब इहार चाहत राज भी परेशान है भईया तीन-तीन साब के पूर्स के लिए कल हम लोग गहते परसो गवर्नर के साथ हम लोग इनके सक्ता पक्ष के जतने लोग हैं बिहार से उन सबने बाइकाट किया उस बैठे के भई वहाँ पर जाते हैं गवर्नर के सामने आप अपनी बातों को रखते हैं हम लोग तो गए भईया हम लोगों ने रखा उच शिक्षा को लेकर जितनी आनियमता यहां पर बढ़ती जा रहे हैं तीन साल का कोर्स पास पास शेचे साथ हैं यहां पर समाप नहीं हो का विकेंसी पड़ी हुई हैं वह कर पहले सीटेट बीटेट उसके बाद बीपीसी का आपने बादा बनाया सारी चीज़े होने के बाद डॉमसाइल नीटी को आप उसके जाटा जेते हैं तो कल को जब वह और बड़ा अंदोलन करेंगे बाचीच साब समस्या का समाधान तो यह लोग निकालते रही हैं तो क् एक ही बात नियम बनाई दीजिए ना वहिया कि जो सड़क पर उत्रेगा सांसदों के उपर आप इस तरीक से लाठी चलाने जब भारतिय जंदर पार्टी के तमाम लोग उत्रेते उनके विधायक उनके सांसद किसी का सर भूदा किसी का हाथ भूदा कारे करता हो तो एक ही आपको बताते कि कटिहार के बारसोई में भिजली की नियमित आपूर्ती को लेकर प्रदर्शनकारियों पर फाइरिंग में दो लोगों की मौत के मामले में कटिहार के जिलादिकारी रवी प्रकाश और पुलिस अधिक्षक जीतेंद्र कुमार ने दावा किया है कि पूरी गोल इससे खुर्शित सोनू की मौत नहीं हुई है पंजाब के स्री टीवी के लिए पट्ना से संजीव कुमार की रिपोर्ट